यहाँ पर बाबा हैं, उन्होंने हमारे लिए ये लीची तोड़ के दी। तो आपने हमें लीची तोड़ के दी है, थैंक यू सो मच। और आपके हाथ में क्या हो गया था?
भालू से अटैक हुआ।
भालू ने अटैक किया था, और फिर भी आप इससे काम कर लेते हैं?
जी।
अरे वाह, वेरी गुड। सो अभी वीडियो और भी है, पर उसके पहले इनकी कहानी जान लीजिए। हम नेपाल घूमने गए थे और वहाँ हमें ये मिले। इन्होंने हमारे लिए अपने आप बिना कुछ कहे लीची के पेड़ से लीची तोड़ कर दी, क्योंकि मैं उस लीची के पेड़ पर बहुत देर से कोशिश कर रही थी ऊपर पहुंचकर लीची तोड़ने की, पर चूँकि लीची बहुत ऊपर लगी थी और मैं नहीं पहुंच पा रही थी, तो इन्होंने मुझे देखा और इन्होंने चुपचाप एक हसिया उसको बोलते हैं लोहे का, उससे मेरे लिए लीची तोड़ कर दी। और मैं एकदम शॉक्ड रह गई इन्हें देखकर कि इस तरह का भी इंसान होते हैं। मतलब लोग जब नॉर्मल पर्सन होते हैं वो दूसरों की हेल्प करें तो एक बार समझ में आता है, और लोग नहीं करते हैं, नॉर्मली लोग नहीं करते हैं। और एक ऐसा इंसान जिसने अपने हाथ को खो दिया, जिसके पैर में अभी भी चोट है, और उसने मेरे लिए, मैं उसके लिए कोई नॉन पर्सन नहीं थी, बिल्कुल अनजान थी, और लीची तोड़ कर दी, तो ये मुझे बहुत इम्प्रेसिव लगा। और फिर मैंने उनकी स्टोरी जानी, तब मुझे पता चला कि उन्होंने भालू से लड़ाई करी। चूँकि ये लोग जंगल में रहते हैं तो वहाँ पर अक्सर ऐसा हो जाता है, तो वहाँ पर इनको एक बार भालू मिला और इन्होंने भालू से लड़ाई करी और घंटों भालू से लड़ते रहे। इनके शरीर का दो किलो मांस खींच लिया भालू ने, इनका हाथ काट दिया भालू ने, पर फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी और ये भालू से लड़ते रहे और आखिर में यही जीते। तो तब से लोगों ने इनका नाम Tiger रख दिया। हाँ, तो क्या हुआ था बताइए? आपने भालू से लड़ाई लड़ी तो कहाँ चोट लगी थी आपको?
जी। यहाँ काटा, इसमें काटा पूरा।
आ,
दो किलोमीटर इसमें से निकला।
दो किलो,
इसमें से एक आधा हाथ गायब।
फिर भी आप जिंदा हैं, तो इसीलिए आपका नाम क्या रख दिया गया?
Tiger. Tiger लोग Tiger बोलते हैं।
Tiger नाम रख दिया, Tiger बोलते हैं क्योंकि आपने भालू से लड़ाई करी थी। सच में आप बहुत बहादुर हैं और बहुत ब्रेव हैं, और आपने हमें लीची भी तोड़ के दी।
ठीक।
Thank you so much. <laughs> हम ज़िंदगी से हताश हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, हम सोचते हैं कि ईश्वर ने हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, हम बेचारे बन जाते हैं, लाचार हो जाते हैं, सोचते हैं कि हम अब कुछ नहीं कर सकते, लाइफ में इतनी परेशानियां कैसे हम फेस करें। तब ऐसे लोगों से हमें सीखना चाहिए कि ज़िंदगी कैसे जी जाती। कि मैंने कुछ यूट्यूबर्स के वीडियोस देखे, उनमें थे Mumbiker Nikhil, flying beast, Ashish Chanchalani, Akash Dodeja और Mohit Chinkara. मैंने देखे इनके वीडियोस पर लाखों लाइक्स आते हैं, इतने सारे व्यूज़ होते हैं, लोग इन्हें देखते हैं, इनसे कुछ सीखते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो भी कुछ सिखा रहा है या कुछ आपके यहाँ पर टच हो रहा है तो प्लीज़ इस मेरे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और शेयर इसलिए ताकि दूसरों तक भी ऐसी ही कहानियाँ पहुँच सके।